Good morning friends, welcome to our YouTube channel. मैं हूं आयुषी और आज है सत्ताईस मई और सत्ताईस मई से current affairs के जितने भी क्वेश्चन होंगे आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और आज के इस वीडियो में हमारे चौदह क्वेश्चन होंगे जिससे रिलेटेड आपको फैक्ट फ्री मैं आपको डिस्कस करूंगी। तो आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक इस वीडियो में बने रहिए। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय जांच ब्यूरो सी सी बी आई के नए डायरेक्टर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सुबोध जायसवाल। हाल ही में जो केंद्रीय जांच ब्यूरो मतलब सीबीआई के जो नए डायरेक्टर है वो सुबोध जायसवाल को बनाया गया है। सीबीआई सुबोध जायसवाल जो है सीबीआई के डायरेक्टर बनने से पहले वो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल C I S C S F के महानिदेशक रह चुके हैं। सुबोध जायसवाल जो अभी सीबीआई के पद पर डायरेक्ट किए गए हैं, उनका जो कार्यकाल रहेगा वो पूरे दो साल का रहेगा। और यह पद जो था वो फरवरी में ही रिक्त हो चुका था, मतलब फरवरी में जो इसमें इसमें इस पद पर थे ऋषि कुमार शुक्ला, उन्होंने अपना कार्यकाल पूरा कर लिया था और अब जाके ये पद भरा गया है सुबोध जायसवाल के द्वारा। और ये दो साल दो साल तक इसी पद पर कार्य करेंगे। और इसके पहले जो वो थे वो थे केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक रह चुके हैं। आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में किसे चार साल के लिए विश्व बैडमिंटन महासंघ बी एफ डब्ल्यू परिषद में चुना गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए हिमंत बिस्वा शर्मा। हाल ही में जो है वो हिमंत बिस्वा शर्मा को विश्व बैडमिंटन महासंघ B F B W F परिषद में चुना गया है। भारतीय बैडमिंटन संघ बी आई के ये पहले अध्यक्ष थे, अब इन्हें हाल ही में हाल ही में विश्व बैडमिंटन महासंघ परिषद के लिए भी चुना, महासंघ के लिए चुना, परिषद के लिए चुना गया है। 2025 तक चार साल के लिए वो इस पद पर कार्य करेंगे। और तो इससे पहले अगर कभी क्वेश्चन आए कि जो हिमंत बिस्वा थे इस पर पहले किस पर थे, तो वो भारतीय बैडमिंटन संघ बी आई के अध्यक्ष थे, बी ए आई के अध्यक्ष थे। और हाल ही में इन्हें विश्व बैडमिंटन महासंघ बी डब्ल्यू एफ परिषद के भी अध्यक्ष के रूप में चुना गया है और 2025 तक 25 तक वो इसी पद पर कार्य करेंगे। हमने इसके जो पहले के क्वेश्चन है पढ़ा था कि बी एफ डब्ल्यू के परिषद के लिए किसे चुना गया है, लेकिन हमारा जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है आज का, उसमें क्वेश्चन किया गया है कि दोबारा से निर्बुद्ध निर्विरोध डी एफ डब्ल्यू का अध्यक्ष किन्हें चुना गया है, निर्विरोध मतलब बिना विरोध के। तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है option D Poul Erik Hoyer. हाल ही में जो है दोबारा से निर्विरोध बी डब्ल्यू एफ का अध्यक्ष जो है वो पॉल एरिक होयर को चुना गया है। जो बैडमिंटन वर्ल्ड है, विश्व बैडमिंटन संघ का, जो हम इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल लेंगे तो बी जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है, ये इसका हेडक्वार्टर जो है वो कुआलालंपुर मलेशिया में है। और इस जो इसकी स्थापना की गई थी वो की गई थी पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस। इसमें ये क्वेश्चन आता ही है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, विश्व बैडमिंटन संघ का हेडक्वार्टर तो मलेशिया में कुआलालंपुर में है और इसकी स्थापना जो थी पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस में की गई थी। ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। आज का हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के अड्डू शहर में भारत के एक नए वाणिज्य दूतावास को खोलने की मंजूरी दी है?
तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी मालदीव। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अड्डू शहर में भारत के एक नए वाणिज्य दूतावास को खोलने की मंजूरी दे दी है मालदीव में। तो हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मालदीव देश में अड्डू शहर में भारत के एक नए वाणिज्य दूतावास को खोलने की मंजूरी दी है। इस वाणिज्य दूतावास को खोलने से मालदीव में भारत की राजनयिक मौजूदगी बढ़ाने में मदद मिलेगी और इससे मौजूदा संबंधों और आकांक्षाओं में सुदृढ़ बना सकेंगे। अरे तो मालदीव के बारे में थोड़ी सी डिटेल लेंगे तो ये जो कंट्री है वो साउथ एशिया से है और इसकी जो कैपिटल है वो माले है और यहाँ की जो करेंसी है वो है मालदीवान रुपया और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो है one point three one lakhs और प्रेसिडेंट है यहाँ के इब्राहिम मोहम्मद सोइल। तो ये आता है, यहाँ की पॉपुलेशन आती है और यहाँ के प्रेसिडेंट के नाम आते हैं और ये जो कंट्री कहाँ से बिलोंग करती है, ये साउथ एशिया की कंट्री है। तो हम थोड़े से डिटेल और लेंगे। ये है हमारे एशिया का जो मैप है, इसमें अगर आप दक्षिणी साइड पे आओगे तो ये आपको यहाँ मालदीव दिखेगा। ये जो डॉट डॉट्स दिख रहे हैं, ये ये जो आपको थोड़ा थोड़ा डॉट डॉट्स दिख रहे हैं, आप थोड़ा सा जूम करोगे एशिया में। अगर आप दक्षिणी साइड आते हो, वर्ल्ड का एशिया का जो मैप है दक्षिणी साइड आते हो तो आप तो नीचे नीचे आते आ जाओगे तो यहाँ आपको मालदीव दिखेगा, सागर ये जो यहाँ, ये यहाँ दक्षिणी साइड में नीचे की तरफ मालदीव है। अगर अगर आप इसे यहाँ देखना चाहोगे तो यहाँ आप जूम करोगे तो कहाँ इस साइड है, ये जो डॉट डॉट्स दिख रहे हैं दक्षिणी साइड में नीचे नीचे आते आते ये यहाँ साइड। आज का हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्टेडियम का नाम बदलकर बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर रख दिया है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं कि किस स्टेडियम का नाम चेंज किया गया, पहले क्या था, तो इस टाइप के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे। तो हाल ही में जो मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम है इनका नाम बदलकर बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर रख दिया है। बलबीर सिंह जो थे वह हॉकी प्लेयर है, हॉकी प्लेयर थे और उनके नाम पर ही मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम रखा गया है। तो इसमें अब इसमें बनेंगे तो जो अब मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम जो है वो Balbir Singh senior international hockey stadium के नाम से जाना जाएगा। इसके साथ ही पंजाब सरकार ने राज्य के मेधावी हॉकी खिलाड़ियों के लिए बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर एक छात्रवृत्ति योजना शुरू करने की भी घोषणा की है। तो यहाँ से आपके जो क्वेश्चंस बनते हैं वो क्या क्वेश्चन बनेंगे कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो सबसे पहले तो आप याद रखना कि पंजाब में स्थित है, ठीक है, कहाँ स्थित है? पंजाब में स्थित है। फिर आपका सेकंड क्वेश्चन बनेगा कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम किस पे रखा गया है? तो हॉकी प्लेयर जो थे बलवीर बलवीर सिंह, उनके नाम पे रखा गया है और उस मोहाली अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का नाम बदलकर Balbir Singh senior international hockey stadium रख दिया गया है। साथ ही पंजाब सरकार ने जो मेधावी छात्र होंगे हॉकी के, उन्हें बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर एक छात्रवृत्ति योजना भी दी जाएगी।
थोड़ी सी डिटेल और लेंगे हम बलवीर सिंह के बारे में। तो जो बलवीर सिंह थे वो सीनियर है, भारतीय हॉकी टीम को तीन बार का ओलंपिक मेडल जिताया था। उनका ओलंपिक फाइनल रिकॉर्ड आज तक कोई भी नहीं तोड़ पाया है। उन्होंने उन्नीस सौ बावन के ओलंपिक खेलों के फाइनल में नीदरलैंड पर भारत की छः एक से जीत में पाँच गोल किए थे। ओके, वह उन्नीस सौ पिचहत्तर विश्व कप विजेता भारतीय टीम के मैनेजर भी थे। पंजाब सरकार ने इस दिग्गज खिलाड़ी को 2019 में महाराजा रणजीत सिंह पुरस्कार से सम्मानित किया था। तो इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन बन गए हैं आपके कि उन्होंने कब जिताया था। तो उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक खेलों के फाइनल में उन्होंने नीदरलैंड को हराकर भारत को छः एक से जीत दिलाई थी, पाँच गोल किए थे उन्होंने इसमें। और उन्नीस सौ पिचहत्तर में इन्हें विश्व कप विजेता भारतीय टीम मैनेजर भी बनाया था और 2019 में उन्हें महाराजा रणजीत सिंह पुरस्कार दिया गया था। तो अब पंजाब की बात करें तो पंजाब के जो सीएम है वो है कैप्टन अम-, अमरिंदर सिंह और पंजाब के जो राज्यपाल है वो है पीवी सिंह बदनौर। तो ये पंजाब की हम बात करेंगे तो ये जो मैप है इंडिया का मैप है, तो अगर आप इसके उत्तरी, उत्तरी साइड में जाओगे, मतलब थोड़ा ऊपर के साइड, ये यहाँ, मतलब अगर आपको कभी भी मैप देखना है तो आप इस साइड इस तरीके से मैप देख सकते हैं। ये हो जाएगा उत्तर, ये हो जाएगा आपका पश्चिम, सॉरी हाँ दक्षिण, सॉरी दक्षिण, ये हो जाएगा आपका पूर्व और ये हो जाएगा आपका पश्चिम। ठीक है, तो जब आप इस तरीके से ऊपर की तरफ जाएंगे, उत्तर की तरफ जाएंगे तो आपको ये पंजाब दिखेगा, पंजाब और चंडीगढ़ ये। ठीक है, तो क्वेश्चन आता है कि जो पंजाब राज्य है ये इसकी सीमाएं कितने देशों से, कितने राज्यों से लगती हैं। तो इसके यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ से पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहा है ये यहाँ से। ठीक है, किस साइड से, दक्षिणी साइड से, सॉरी पश्चिमी साइड से, पश्चिमी साइड से ये पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहा है। थोड़े आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे जम्मू और कश्मीर के साथ बना रहा है। इसके बाद यहाँ थोड़ा नीचे से हरियाणा, फिर हिमाचल प्रदेश और थोड़ा देहरादून उत्तराखंड के साथ। इसको आप थोड़ा जूम करके देखना, आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा जब आप इसको जूम करोगे तो। ठीक है, आज का हमारा सिक्स क्वेश्चन है, यूनाइटेड किंगडम ने हाल ही में किस देश के साथ मुक्त व्यापार वार्ता शुरू करने की शुरू, प्रक्रिया शुरू की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। हाँ, यूनाइटेड किंगडम ने मतलब यूके ने हाल ही में जो है वो भारत देश के साथ मुक्त व्यापार वार्ता शुरू करने की प्रक्रिया शुरू की है। तो इसके अंतर्गत क्या होता है मुक्त व्यापार वार्ता वार्ता के अंतर्गत, कि इसके अंतर्गत यूनाइटेड किंगडम ने भारत के साथ संभावित मुक्त व्यापार सौदे पर अपने विचार विमर्श करने के लिए व्यापार प्रतिनिधियों के साथ चौदह सप्ताह की परामर्श प्रक्रिया शुरू की है। मुक्त व्यापार वार्ता औपचारिक रूप से सितंबर अक्टूबर 2021 से शुरू होने की उम्मीद है तथा 2022 तक पूरा पूरा होने की उम्मीद है। यह इनहेंस ट्रेड पार्टनरशिप विस्की जैसे प्रतिष्ठित उद्योगों के लिए नए अवसर लाएगी। यह देश भर में रोजगार पैदा करने के अलावा विज्ञान और सेवाओं में भी व्यापार को भी बढ़ावा देगी। जो क्वेश्चन है P S P S P C S की जो एग्ज़ाम होती है P C C P C S के एग्ज़ाम में जो मेंस पेपर होता है, उसमें कहीं ना कहीं ये क्वेश्चंस आते हैं शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए कि मुक्त व्यापार योजना क्या होती है और ये किस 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 देश के साथ यूके ने अभी हाल ही में की है या फिर इंडिया ने हाल ही में कौन से देश के साथ ये व्यापार योजना जो है, व्यापार वार्ता शुरू की है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस मेंस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं पीसीएस के। मुक्त व्यापार के बारे में पढ़ेंगे, मुक्त व्यापार समझौता क्या होता है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट क्या है। तो यह दो या दो से अधिक देशों के बीच एक समझौता होता है जिसके माध्यम से देश वस्तुओं और सेवाओं के व्यापार, बौद्धिक संपदा अधिकारियों और निवेशकों के लिए सुरक्षा को प्रभावित करने वाले कुछ दायित्वों पर सहमत होते हैं। मतलब बौद्धिक संपदा क्या होती है? बौद्धिक संपदा, ये जो यहाँ लिखा है बौद्धिक संपदा, तो फॉर एग्जांपल लेंगे जो अल्बर्ट आइंस्टाइन जो बल्ब बनाया था, जैसे कि बल्ब बनाया था, किसने बनाया था बल्ब? एडिसन ने बनाया था। एडिसन ने बल्ब बना दिया। अब ये मार्केट में आ गया। अब मार्केट में अब तो वो नहीं रहे, एडिसन नहीं रहे, लेकिन उनका फार्मूला आज भी है कि बल्ब कैसे बनता है, ठीक है। तो मार्केट में जब उन्हीं के फार्मूले से बल्ब बनाया जा रहा है तो उन्होंने इसका जो प्राइस रख दिया वो रख दिया दस रुपये। तो जो बौद्धिक संपदा होती है वो ये कहती है कि अगर हम इसे दस रुपये में बेच रहे हैं तो इनके घर का भी हम कुछ हिस्सा दे देंगे, मतलब इन्होंने हमें फार्मूला दिया ना तो कुछ हिस्सा हम इनका निकाल देंगे, तो इनका हमने दो रुपये निकाल दिया, दस का हमने बेचा, दो इनका निकाल दिया, तो हमें आठ का फ़ायदा तो हुआ। हमने इनका भी देखा, हमारा भी देखा, तो एक बौद्धिक संपदा हुई एक तरीके से। जैसे कि अब यूके से कोई चीज़ भारत को चाहिए है तो उन्होंने उस व्यापार को शुरू किया, तो अगर वो चीज़ हम ज़्यादा में बेच रहे हैं तो उसमें कुछ फ़ायदा हम उनके को भी देंगे। तो इस तरीके से बौद्धिक संपदा अधिकारियों के निवेश सुरक्षा प्रभावित करने कुछ दायित्वों पर सहमत होते हैं, कुछ दायित्व। अब ये चाहे तो यूके हमसे वापस भी ले सकता है, ये संबंध तोड़ भी सकता है चाहे तो। अब हम इस पे आते हैं कि यह व्यापार बाधाओं को कम करता है और विदेशों के हितों की रक्षा भी करता है, विदेशों के हितों की रक्षा भी करता है। अब इसका क्वेश्चन आता है कि इसका महत्व क्या है, क्या काम का है ये व्यापार। तो यह जो है मुक्त व्यापार के मापदंडों का पालन करने वाले देशों में उत्पन्न होने वाले उत्पादकों पर टैरिफ को कम या समाप्त करता है। यह मुफ्त व्यापार के भागीदारों के बीच बौद्धिक संपदा अधिकारों की रक्षा करता है और उन्हें लागू करता है। यह भागीदारों के बीच उत्पादक मानकों को बनाए रखने में भी मदद करता है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। आज का हमारा जो सेवेंथ क्वेश्चन है, बार्कलेज ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि कितने रहने का अनुमान जताया है। तो इन्होंने अनुमान बताया कि जो भारत की आर्थिक वृद्धि होगी वो होगी नाइन पॉइंट टू, मतलब ऑप्शन डी नाइन पॉइंट टू प्रतिशत।
बार्कलेज ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि जो है वो 9.2 प्रतिशत रहने का अनुमान जताया है। ब्रिटिश ब्रोकरेज फर्म बार्कलेज ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के जीडीपी ग्रोथ के अनुमान में 0.80 फ़ीसदी की कटौती करके 9.2 कर दिया है। इसके पहले दो, जो तीन मई को न्यूज़ आई थी कि जो कट थी, कट कटौती की थी वो टेन की थी, मतलब यहाँ जो थी इससे पहले बार्कलेज ने तीन मई को ग्यारह फ़ीसदी घटाकर दस कर दिया था। तो अब ये दस से भी घटकर इसमें कितने अनु दस से भी घटकर इसमें क्या होता है ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो की कमी आई है, तो दस से भी घटकर कितनी हो गई नाइन पॉइंट टू हो गई है। दूसरी बार की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान उन्होंने बताया है कि आर्थिक वृद्धि जो है वो नाइन पॉइंट टू रह जाएगी। अभी तक ये दूसरी उन्होंने जीडीपी ग्रोथ का अनुमान बताया है बार्कलेज ने। इससे पहले जो हुई थी वो तीन मई को आई थी, जिसमें ग्यारह फ़ीसदी से घटकर। आज का हमारा एट्थ क्वेश्चन है, चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष किसे किस किसने की है? तो सब जो भी स्वास्थ्य सभा की अध्यक्षता हुई थी वो की थी डॉक्टर हर्षवर्धन ने। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी डॉक्टर हर्षवर्धन। तो चौहत्तरवीं जो विश्व स्वास्थ्य सभा अभी हुई है हाल ही में वो डॉक्टर हर्षवर्धन की अध्यक्षता में हुई थी। तो केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री और डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर हर्षवर्धन ने चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के सामने कार्यकारी बोर्ड ईवी के एक सौ सैंतालीसवें और एक सौ अड़तालीसवें सत्र का ब्यौरा पेश किया है। जो ये बैठक की गई थी वर्चुअल रूप से हुई थी, क्योंकि अभी कोविड महामारी चल रही है तो कोई भी साथ में नहीं कर सकता, तो एक तरीके से यह वर्चुअल रूप में हुई थी, जैसे आप देख सकते हो, है ना। डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस ने डब्ल्यू एच ओ की विभिन्न गतिविधियों के बारे में जानकारी दी, जिसमें कोविड प्रबंधन के लिए उठाए गए कदम भी शामिल रहे। तो ये इस बैठक में क्या होता है कि किस देश में स्वास्थ्य संबंधी लेके चीज़ें क्या-क्या चल रही है, मतलब स्वास्थ्य के बारे में कौन-कौन से कदम कौन से राज्य उठा रहे हैं या कौन सा देश क्या-क्या उठा रहा है, तो वो इस बैठक में पूरी डिटेल निकाली जाती है। और अभी फ़िलहाल जो सबसे गंभीर बीमारी चल रही है वो कोविड नाइन्टीन ही चल रही है, तो कोविड के लिए जो भी प्रबंध जहाँ से किए जा रहे हैं वो इस सभा में पूरी डिटेल ली जाती है विश्व स्वास्थ्य सभा में। और ये महानिदेशक जो है इसके डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक, इसमें क्वेश्चन आते हैं कि डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है, तो इसके महानिदेशक है डॉक्टर टेड्रोस। और ये सभा जो थी किसकी अध्यक्षता में हुई थी, डॉक्टर हर्षवर्धन की अध्यक्षता में हुई थी। आज का हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है 2020 और 21 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में कितने प्रतिशत का उछाल हुआ है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस प्रतिशत का। 2020 और 21 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में 19 प्रतिशत का उछाल हुआ है। नीति का सुधार और निवेश सुविधा और व्यापार करने में आसानी के मोर्चे पर सरकार द्वारा किए गए उपायों के कारण 2020 और 21 के दौरान देश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई उन्नीस प्रतिशत बढ़कर जो है वो उनसाठ दशमलव छः चार बिलियन अमेरिकन डॉलर हो गया है।
आज का हमारा टेंथ क्वेश्चन है, ली इवॉस किस देश के ओलंपिक धावक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो जो ली इवॉस थे वो अमेरिका के ओलंपिक धावक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी अमेरिका। तो ली इवास जो है वो अमेरिका के ओलंपिक धावक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ली इवास ने उन्नीस सौ अड़सठ के ओलंपिक में विरोध में ओलंपिक में विरोध के संकेत में एक काले रंग की बेरी पहनी थी और चर्चा में आए थे ये उस टाइम पे। और इवास जो थे वो है चौवालीस सेकंड में 400 मीटर रेस क्रैक करने वाले पहले व्यक्ति बने थे। इन्होंने 43.86 सेकंड में मैक्सिको सिटी के गेम्स में स्वर्ण पदक जीता था। आज का हमारा इस वीडियो का इलेवन क्वेश्चन है, इसराइल के खुफिया एजेंसी मोसाद के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए डेविड बॉर्निया। हाँ, इसराइल के खुफिया एजेंसी मोसाद के नए प्रमुख जो है वो डेविड बॉर्निया को बनाया गया है। और इसराइल के थोड़ी सी हम डिटेल पढ़ेंगे तो इसराइल के जो प्रधानमंत्री है वो बेंजामिन नेतन्याहू है। राजधानी जो है इसकी वो जेरूसलम है और यहाँ की जो मुद्रा है वो है इसराइल शेकेल। और जो डेविड बॉर्निया हैं उन्होंने एक जून को इसराइल की खुफिया एजेंसी के प्रमुख के रूप में योसी कोहेन का स्थान लेंगे। मतलब इन्हें आ, इन्हें जो है डेविड बॉर्निया को मोसाद के नए अध्यक्ष बनाया है और ये अपनी जो जगह लेंगे वो एक जून को लेंगे। किसके स्थान पर लेंगे? योसी कोहेन। इसके पहले जो थे वो थे योसी कोहेन। तो इसमें से आपके दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो यही है कि इसराइल की खुफिया एजेंसी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसराइल की खुफिया एजेंसी को मोसाद कहा जाता है। फिर सेकेंड क्वेश्चन आपका बनता है कि इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो योसी योसी कोहेन थे, योसी कोहेन थे। और हाल ही में इसके जो अध्यक्ष चुने गए हैं वो है डेविड बॉर्निया। इसके जो हाल ही में अध्यक्ष चुने गए हैं वो है डेविड बॉर्निया। और इसराइल की प्रधानमंत्री जो है वो बेंजामिन नेतन्याहू है। राजधानी जो है जेरूसलम है और जो मुद्रा है यहाँ की वो है इजरायली शेकेल। आज का हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो कांगो राज्य के नए प्रधानमंत्री जो थे वो कोली कोलिनेट मोकासो बने हैं। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी। कांगो गणराज्य के जो नए प्रधानमंत्री है वो बने हैं कोलिनेट माकोसी, रिपब्लिक ऑफ कांगो। यहाँ पे जो कंट्री है ये सेंट्रल अफ्रीका की है और यहाँ का कैपिटल जो है वो ब्राज़ाविल है। प्रेसिडेंट है यहाँ के डेनिस सासो नेगोसो। करेंसी है यहाँ की Central African C F A franc. Population है यहाँ की five three fifty three point eight lakh. दो हज़ार उन्नीस में गणना की गई थी, उनके अकॉर्डिंग जो यहाँ की पॉपुलेशन है कांगो गणराज्य की वो है five fifty three point eight lakh. और यहाँ ऑफिशियल लैंग्वेज जो बोली जाती है फ्रेंच बोली जाती है। यहाँ नाम जो है ना लोगों के काफ़ी अजीब होते हैं।
तो जो कोलिंगटन मोकासो है, जो कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री बने हैं, इन्होंने इस पद पे कैलेमेट चो मोम्बा का स्थान लिया। इसके पहले जो थे वो थे कैलेमेट मोम्बा और इस नियुक्ति से पहले कोलिनेट मकासो कांगो गणराज्य के शिक्षा मंत्री थे। आज प्रधानमंत्री है कांगो गणराज्य के, लेकिन इसके पहले ये शिक्षा मंत्री के पद पर रह चुके हैं। आज का हमारा थर्टीन क्वेश्चन है, Asia Pacific study gold award 2021 किसने जीता था? तो इसका सही आंसर इसका सही आंसर है option A Spice Health. Asia Pacific study gold award 2021 जो था वो स्पाइस हेल्थ ने जीता है। स्पाइस हेल्थ के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। स्पाइस जेट के प्रमोटर द्वारा स्थापित एक स्वास्थ्य सेवा कंपनी स्पाइस हेल्थ ने कोविड नाइन्टीन के तहत मोस्ट वैल्यूएबल मेडिकल इनोवेशन के लिए 2021 में एशिया पैसिफिक स्टडी अवार्ड में गोल्ड अवार्ड जीता है। स्पाइस हेल्थ ने कोरोना टेस्ट के लिए जो R T P C R परीक्षण है, उसमें दो हज़ार चार सौ रुपये की तक तक तत्कालीन वर्तमान दर के मुकाबले चार सौ निन्यानवे रुपये पर करके पूरे देश में नाटकीय रूप से कोविड नाइन्टीन परीक्षण मूल्य को कम करने में मदद की है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि उसने जो Asia Pacific study gold award जीतने वाली जो है स्वास्थ्य स्वास्थ्य कंपनी स्पाइस हेल्थ, उसने उन्होंने ये बताया है कि जो R T P C R test हो रहा है R T P C R जो टेस्ट हो रहा है कोविड नाइन्टीन के लिए, अभी टेस्ट के बारे में आप डिटेल से पढ़ना तो आपको पता चलेगा किस टाइप का टेस्ट होता है। आर एन ए और डी एन ए से रिलेटेड टेस्ट होता है ये। तो इसमें उन्होंने बताया है कि जो दूसरी कंपनियाँ हैं जो इसका जो टेस्ट का खर्चा ले रही है वो है, खर्चा ले रही है, इसकी जो लागत उन्होंने ली है वो दो हज़ार चार सौ रुपये है, दो हज़ार चार सौ रुपये। लेकिन स्पाइस हेल्थ ने ये बताया है कि चार सौ निन्यानवे रुपये में ही ये खर्च पूरा किया जा सकता है। तो सारी कंपनियाँ देखती रह गई होगी, तो इसके लिए इन्हें जो है गोल्डन अवार्ड दिया गया है, Asia Pacific street gold award दिया गया है 2021 का, क्योंकि उन्होंने काफ़ी मतलब मोस्ट वैल्यूएबल मेडिकल इनोवेशन कर दिया है, जिसके लिए इन्हें इतना बड़ा अवार्ड दिया है। थोड़ा एशिया पैसिफिक स्टी अवार्ड्स के बारे में पढ़ेंगे तो एशिया पैसिफिक स्टी अवार्ड जो है वो एशिया प्रशांत क्षेत्र के सभी उनतीस देशों में कार्यस्थल के भीतर नवाचार को मान्यता देने के लिए एक व्यावसायिक पुरस्कार कार्यक्रम है। मतलब एशिया प्रशांत के जितने भी क्षेत्र है, एशिया प्रशांत महासागर के क्षेत्र के सभी उन, जो उनतीस देशों में कार्यस्थलों के भीतर नवाचार को मान्यता देने के लिए एक व्यापारिक पुरस्कार कार्यक्रम है। एशिया महाद्वीप स्टीव अवार्ड्स को मोटे तौर पर दुनिया का प्रमुख व्यावसायिक पुरस्कार माना जाता है, जो 19 वर्षों के लिए द इंटरनेशनल बिजनेस अवार्ड्स के समान अनुपयोगी में उपलब्धि के लिए मान्यता प्रदान करता है।
आज का हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस स्थिति को बैसाख दिवस 2021 मनाया जाता है? किस तिथि को? तो किस तिथि को बैसाख दिवस 2021 मनाया जाता है? तो अभी अभी हमने कल ही सबने बौद्ध पूर्णिमा बनाई थी, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 26 मई। मतलब बौद्ध हाल ही में जो है वो छब्बीस मई को बैसाख दिवस मनाया जाता है। बैसाख दिवस जो होता है वो बौद्ध पूर्णिमा को कहा जाता है। बैसाख पूर्णिमा का दिन दुनिया भर के बौद्धों के लिए सबसे पवित्र दिन होता है। इस दिन भगवान गौतम बौद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2000 से यह दिवस मनाया जा रहा है। इस दिवस को मनाने का संकल्प उन्नीस सौ निन्यानवे में पारित किया गया था। 2004 से अंतर्राष्ट्रीय वैशाख शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। 2019 में यह वियतनाम में आयोजित किया गया था। अब तक यह शिखर सम्मेलन थाईलैंड में 11 बार हो चुका है, वियतनाम में तीन बार और श्रीलंका में एक बार हो चुका है। तो 2019 में ये लास्ट टाइम जो था वो 2019 में हुआ था। अभी तो कोविड की वजह से अभी कोई कार्यक्रम नहीं किया जा रहा, तो सबने अगर करा भी होगा तो वर्चुअल रूप से सेलिब्रेट किया होगा। तो जो गौतम बौद्ध का जो जन है पुराण है वो तो काफ़ी पुराना भी है और काफ़ी फैला हुआ है, क्योंकि कहा जाता है कि इनका जो जन्म था वो नेपाल में हुआ था, लेकिन इनकी जो मृत्यु हुई थी वो यूपी में हुई थी, कुशीनगर में उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली थी। उनका जन्म जो था नेपाल में हुआ था। तो गौतम बौद्ध जो है काफ़ी मतलब बहुत लोग जो है उन्हें मानते हैं, काफ़ी ज़्यादा फैला हुआ धर्म है इनका। और आपको ज़्यादातर जो लोग मिलेंगे बाहरी विदेशों में मिलेंगे, थाईलैंड हो गया, नेपाल हो गया, यहाँ साइड ही आपको बौद्ध बौद्ध लोग ज़्यादा मिलेंगे। और काफ़ी बड़े बड़े मंदिर हैं इनके, तो काफ़ी ज़्यादा मान्यता मिली है इस धर्म को। तो आज को ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, और आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको इसका फ्री पीडीएफ चाहिए तो हम हमारे आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो <clears throat> thank you, have a good day.